नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी का अभिनंदन है NDC निःशुल्क क्लासेस में। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का और बहुत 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 लंबे समय के बाद फिर से एक बार जो है आपके समक्ष मौजूद हूँ। और इतने दिनों तक क्यों नहीं आ सका, उसके पीछे सीधा साधा साफ सुथरा एक रीज़न है, यही है कि जो बुक्स अपनी मतलब अपनी जो किताब आई है उसकी एडवांस बुकिंग काफ़ी पहले स्टार्ट कर दी, लेकिन बीच में कवर चेंज किया और अब आप देख पा रहे हैं कि पहले मिहाई प्रकाशन था, लेकिन बाद में मजबूरी से हमें दोबारा कवर चेंज करवा के बीआरसी पब्लिकेशन करवाना पड़ा। आपकी किताब लेट हुई, उसके लिए मैं करबद्ध होकर जो है आपको आपसे माफ़ी चाहता हूँ। थोड़ी सी किताब आपकी जो लेट हुई, वैसे कई बोल रहे हैं एक महीने लेट हो गई। देखिए पंद्रह तक तो एडवांस बुकिंग थी, उसके बाद जो है पूरा प्रोसेस स्टार्ट किया। बहुत से बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स के पिन कोड में, एड्रेस में सीधा लिख दिया, नाम लिख के लिख दिया झुंझुनू राजस्थान, हनुमानगढ़ राजस्थान, इससे भी बहुत सी प्रॉब्लम्स हुई। तो खैर जो भी है काफ़ी प्रॉब्लम्स हुई, लगभग नहीं बल्कि निन्यानवे परसेंट स्टूडेंट्स के पास पहुंच चुकी है। मैं दो चार व्यक्तियों का नाम भी ले सकता हूं, जैसे तीन चार रिसिप्ट मेरे पास पड़ी है जो मेरे आसपास की हैं, बीकानेर उदरामसर है, व्यास कॉलोनी है, कुछ डूंगरगढ़ की हैं, वो किताबें अभी भी बाई बस भेजनी है। इसके अलावा जो करतार चौधरी नाम से हैं, किशनगढ़ से हैं, उनको लगभग दो बार किताब भेजी, कोई दिक्कत, बहुत बड़ी दिक्कत है, लिस्ट में नाम है लेकिन काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है। अगर वो देख रहे हैं क्लास तो मैं बता दूं, मैं व्यक्तिगत आपकी किताब पर ध्यान दे रहा हूं और आपकी किताब जो है लेट हुई है उसकी आ, उसके लिए जल्दी मैं आपको दूंगा। डेढ़ सौ से दो सौ जने ऐसे हैं जिनकी किताब अगले वीक के स्टार्टिंग में पहुंचेगी, उनकी परसों शुक्रवार को जो है वो हो चुकी है बुक पोस्ट। तो इस तरह से मैं जितनी बताता जाऊंगा काफ़ी दिक्कत आएगी। आप मैसेज करोगे सर मेरी नहीं आई, काफ़ी करेंगे मेरी बुक्स आ गई, तो ये सब चलता रहेगा। लेकिन मैं इतना चाहता हूं कि जिनकी जिस कारण से भी अगर रिटर्न होगी आप टेंशन ना लें। इस बार तो मैंने वादा कर रखा है कि मैं आपको तक किताब पहुंचा करूंगा तो पहुंचा दूंगा। लेट हुई है उसके लिए तो मैं क्षमा चाहता हूं, और तो मैं क्या कहूं। और कुछ स्टूडेंट्स के पास दो बार किताब पहुंच गई, कुछ के पास एक बार नहीं पहुंची, तो दो बार जिनके पास पहुंच गई उन्होंने भी रिटर्न की है किताब, उनका भी धन्यवाद बहुत बहुत। और जैसे किताब आपको कैसी लगी, अच्छी लगी, उसके कुछ रिव्यूज़ Whatsapp, कुछ नहीं बल्कि बहुत से रिव्यूज़ Whatsapp पे मिल रहे हैं, लेकिन इतनी जल्दी रिव्यू मत दीजिए। मैं इतना ही कहूँगा कि अभी किताब को आपको चेक करना है, निश्चित रूप से मानवीय त्रुटियां रहना स्वाभाविक है। और किताब अभी मैंने एक तारीख से शुरू करवाने वाला था, एप्लीकेशन पर मैंने अभी तक करवाई नहीं है क्योंकि सब कुछ अस्त व्यस्त हो चुका था। एक बार वापस रूटीन में आने में मुझे काफ़ी समय लग गया और आज यूं मान लीजिए संडे है और हिम्मत करके कि आज से क्लास स्टार्ट करनी ही करनी है। लेकिन आ, हमेशा की तरह एक बात और फिर से कि जब भी मैं काफ़ी दिनों बाद आया हूँ तो कुछ नया लेकर आया हूँ और निश्चित रूप से ये सूचना आपको कल सुबह सात बजे मिलेगी कि क्या नया आप, आपको मिलने जा रहा है। उसको वो एक छोटा सा नमूना आपको सुबह सात बजे कल मैं दिखाऊंगा। तो जिनकी भी किताब जो comment कर रहे हो बाई चांस की सर मेरी नहीं आई, तो वो ध्यान रखें दो सौ ढाई सौ किताब अभी भी पेंडिंग चल रही है, तो वो सोम मंगल बुध तक पहुंचेगी। कोरियर वालों की लगभग सबकी पहुंच चुकी है, कोई रेयर केसेस कोई दूर है तो उसकी नहीं पहुंची होगी, पहुंच जाएगी, किताबें सबकी पहुंचेगी, घबराएं नहीं। मैडम बराबर जो हैं एक अपने जो यूट्यूब से ही जुड़े हुए हैं, बीकानेर से ही हैं, पूजा तिवारी मैडम हैं, वो बराबर हैंडल कर रहे हैं, किसकी बुक नहीं आ रही बराबर उनको यही काम सौंप रखा है कि भाई आप ध्यान रखें, कोई भी स्टूडेंट निराश ना हो जाए, बस इतना मेरा पहला उद्देश्य है। फिर भी छोटी मोटी मानवीय त्रुटियां रही, उसके लिए मैं क्षमा, दिल से क्षमा चाहता हूं। और ये था कि लगभग हज़ार प्लस स्टूडेंट के पास नहीं, सॉरी पंद्रह सौ प्लस स्टूडेंट्स के पास किताब पहुंच जाए फिर मैं लाइव आऊंगा। उससे पहले मुझे पता था कि स्टूडेंट्स के दिमाग में कि मेरी किताब नहीं आई, मेरी किताब नहीं आई, ये चीज़ थोड़ी सी चल रही थी। तो खैर चलिए, टेस्ट सीरीज जो हमने स्टार्ट की है, पहला टेस्ट दो दिन पहले, दो तीन दिन पहले मैंने उसको फ्री कर रखा था ताकि कुछ नए स्टूडेंट्स जुड़ें, वो टेस्ट को देखकर देखें। जो संपूर्ण पाठ्यक्रम वाली टेस्ट सीरीज है उसमें मैंने टेस्ट जो है वो अनलॉक कर दिया था ताकि सभी दे सकते हैं, जिन्होंने परचेज कर रखा है वो भी, जिन्होंने परचेज नहीं कर रखा है वो भी, ताकि टेस्ट के स्तर, टेस्ट का स्तर देखें। उसमें एक भी प्रश्न गलत नहीं था, एक भी प्रश्न गलत नहीं था। अभी जो कुछ रिपोर्ट कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं, उसमें सारे क्वेश्चंस के आंसर बिल्कुल सही हैं, इस बात को क्लियर माने। उसमें जैसे आप देख पा रहे हैं कुछ स्टूडेंट्स के मैं रिजल्ट आपको बताऊंगा। अभी थोड़ा ऐप में पता नहीं वो पहले पहले जैसे लिस्ट निकलती थी वैसे निकल नहीं रही है, तो थोड़ा सा मैं देख रहा हूं दो चार दिन में। तो जब फर्स्ट रैंक में आप देख सकते हैं कुसुम पारिक जो है फर्स्ट रैंक नाम है, और अजय सीधर आप जानते हैं ये रेगुलर स्टूडेंट है जो हमेशा टेस्ट देते हैं एप्लीकेशन पर जब भी होता है, इनके भी दो सौ बट्टा दो सौ हैं। अब आप में से कई comment ये भी आएंगे कि सर जो है दो सौ में से दो सौ नहीं आ सकते हैं, ये नहीं आ सकते। मैं आपको बता दूं, ये जो पेपर था, ये जो पेपर था अभी जो अधिकार, जो इससे पहले मैंने एक दिन करवाया था वो जो इनाम देने के लिए, फिर मैंने चालीस परसेंट ऑफ भी किया था, वो एक अलग चीज थी, उसमें सौ में से सौ सही नहीं हो सकते थे क्योंकि वो एक मिक्सअप पेपर था। लेकिन इस टेस्ट में शुद्ध रूप से आदिकाल के क्वेश्चन थे और आदिकाल में भी जो अपने नोट्स हैं, जो मेरी क्लासेस यूट्यूब पर थी, उसी में से क्वेश्चंस थे, तो इसमें बिल्कुल सौ में से सौ क्वेश्चन सही हो सकते थे। और ये पेपर टोटल सोलह सौ स्टूडेंट्स ने दिया है। कितने स्टूडेंट्स ने? सोलह सौ ने। उनमें से कुसुम पारिक, अजय सीधर, आरपीएससी ये दौसा के हैं और इनका नाम है राजेंद्र इनका नाम है, राजेंद्र दौसा से हैं ये। और ये हैं कुंभाराम चौधरी जो बीकानेर से ही हैं। मैं आपको बता दूं अजय सीधर भी बीकानेर से ही हैं, कुसुम पारिक भी बीकानेर से ही हैं, ठीक है। कुसुम पारिक, अजय सीधर और दौसा राजेंद्र, और ये चा-, ये दौसा के हैं, ठीक है, कुंभाराम चौधरी। और टारगेट टू गोल, ये शायद मैं परिचित तो हूँ, शायद मैंने कभी नाम नोट किया होगा लेकिन मुझे नहीं पता, इनके भी दो सौ में दो सौ हैं। उसके बाद है कमला, आ, चार, ये क्या नाम लिख रखा है मुझे नहीं समझ आ रहा, 197, ये फोर्थ रैंक, सिक्स्थ रैंक है, सॉरी सिक्स्थ रैंक। और सेवंथ नंबर पे है सुनील जाखड़, शायद जहां तक मैं समझता हूं, बाकी हो सकता है मैं, आ, मिस कर रहा हूं, ये भी शायद रेगुलर स्टूडेंट्स में से एक होंगे। सुमन है, और ये है के एल शर्मा, मोटिवेशन, मोटिवेशनल वगैरह, माही माही, और क्या है संतराज लोढ़ा, मनीषा चौधरी, ये आप देख सकते हैं 186। अच्छा एक सेकंड, 6 के बाद सीधा 11, हाँ पहले ये आना चाहिए था, सॉरी। 7 नंबर पे ये हैं सचिन कुमार मीणा, ये हैं सवाई माधोपुर से, सचिन कुमार मीणा सवाई माधोपुर से। काव्या है, राधेश्याम रेगुलर स्टूडेंट में से एक है राधेश्याम, 197, 197, 195, 194। संजू जोशी डूंगरगढ़ से है, बीकानेर डूंगरगढ़ से है संजू जोशी, ठीक है। और एक सौ चौरानवे पॉइंट अड़सठ ऑफलाइन स्टूडेंट है, बिल्कुल ऑफलाइन स्टूडेंट हैं, पहले ऑनलाइन थे और अब ऑफलाइन बीकानेर में है अभी। और हाँ अब इस वापस चलते हैं, हाँ ये 11 नंबर पे सुनील जाखड़, फिर सुमन, ये लगभग eighty, one eighty six, one eighty six, one eighty six, one eighty six, one eighty four, one, मैं आपको बता दूं सोलह में, सोलह सौ में से लगभग, अ, जहां तक 400 प्लस स्टूडेंट ऐसे हैं जो 75% अंक से अधिक ला रहे हैं। ये सारे पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हैं और नियमित आप टेस्ट दो। आज भक्तिकाल का टेस्ट सुबह 11 बजे अपलोड हो चुका है, अब तक मात्र 400 जनों ने ही टेस्ट दिया है, ठीक है। आप लोग जो भी हैं, मतलब परचेज कर रखी है नहीं कर रखी है, मैंने आपको पहले भी बोल रखा है कि अब देरी मत करो, जितनी देरी कर चुके कर दी, हमने भी ढील करनी थी कर दी। और किताब ये जो मेरी क्लासेस जो इरेगुलर हुई है, इसके पीछे रीजन सीधा मैं ही हूं। और रीजन यूं है क्योंकि आप जानते हैं कि किताब को निकालना मेरे लिए बहुत मुश्किल कार्य था, क्योंकि चारों तरफ से कहीं से सपोर्ट नहीं था। और अभी भी कई जगह किताब जो है, मतलब, अ, प्रयास यही है कि मेरी किताब पिट जाए। मैं आपको इसका छोटा सा एग्जाम्पल बताऊं, एक ग्रुप में मैं भी जुड़ा हुआ हूं, वहां पर जो है एक बंदा मैसेज कर रहा है कि NDC क्लासेस बंद हो गई है, ये है वह है, मतलब इस तरह के नेगेटिव प्रचार, यानी कहीं ना कहीं नजर आता है कि भले ही मैं रेगुलर नहीं आ पा रहा, लेकिन मैंने अच्छा प्रयास किया है। आप यकीन माने जो साहित्य की पूरे क्लासेस मैंने दे रखी है, बहुत से स्टूडेंट्स उसे तीसरी बार रेगुलर देख रहे हैं और मुझे पता भी चल रहा है कि हाँ इतने स्टूडेंट्स जो हैं वो लगातार चैनल पर जुड़े हुए हैं। मैं एक डेढ़ महीने से इरेगुलर चल रहा हूँ, बीच में दो दिन आया वापस नहीं आ पाया, लेकिन फिर भी स्टूडेंट्स इस चैनल का और इस क्लासेस का महत्व समझ रहे हैं, ये मेरे लिए गर्व की बात है। और नेगेटिव प्रचार करने से कुछ नहीं होगा। किताब जो है उसको बहुत स्नेह दिया गया है। मैं Instagram पर, Facebook पर, यूट्यूब पर भी मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आ, शाम को मैंने एक वीडियो शॉर्ट्स दिया है। बहुत से स्टूडेंट्स जो हैं भावुक वीडियोस बना रहे हैं और अपने खुद के चैनल पे उन पे भी डाल रहे हैं, मुझे भेज रहे हैं लिंक। मैं उनको धन्यवाद भी दे रहा हूं ताकि इसमें कोई संदेह नहीं है कि मैं आभार व्यक्त करता हूं। मैं इतना जानता हूं मेरी किताब जो है, जिस प्रकार देखो ऐसी कौन सी किताब है जहां कमी नहीं मिलेगी, लेकिन कोई छोटी मोटी त्रुटियां मानवीय जरूर रही, लेकिन मैं उसे खुद पूरा पढ़ाऊंगा। मैं पूरा क्यों पढ़ाऊंगा सर, यूट्यूब पे ही पूरा पढ़ाओ। देखो यूट्यूब पे पूरा जो है नहीं पढ़ाया, क्योंकि यहाँ पर एक बार साहित्य पूरा कंप्लीट करवाया जा चुका है। यहाँ पर व्याकरण चल रही है और कल आपको एक सरप्राइज मिलेगा सुबह सुबह सात बजे। अब आप देखते हैं कितने एक्साइटेड हैं, या तो सात बजे आप तुरंत वेट करोगे कि देखते हैं सर क्या सरप्राइज देते हैं, और यूट्यूब पे ही मिलेगा आपको सरप्राइज, तो आप जरूर देखिएगा वो सरप्राइज क्या मिलता है आपको, ठीक है। और बाकी जो किताब है वो एप्लीकेशन पर ही होगी। सर एप्लीकेशन पर कौन कहाँ होगी क्या होगी वो सब मैं सूचना एप्लीकेशन पर दे दूंगा, जो भी एप्लीकेशन से जुड़े हुए हैं। आपसे यही कहना है कि आप जो है नियमित पढ़ते रहें। यहाँ पर अभी व्याकरण चल रही है, अव्यय टॉपिक तक मैंने वाक्य टॉपिक तक करवा दिया। आज अपन पढ़ेंगे वाक्यगत अशुद्धियां। मैंने आज एक बहुत सरल टॉपिक लिया है, वो इसलिए सरल लिया है ताकि अपने थोड़ा सा रूटीन में आए। और आज मुझे पता है आपका एकदम से कंटिन्यूटी टूटी हुई है, मेरी वजह से, मैं गलती स्वीकार करता हूं, लेकिन पांच से सात दिन आप जुड़े रहिए, पांच से सात दिन में आपकी कंटिन्यूटी मैं बनाऊंगा फिर से, क्योंकि भाई मैंने तोड़ी है तो मैं ही वापस बनाने का प्रयास करूंगा ही नहीं, बल्कि सौ परसेंट कह रहा हूं बनाऊंगा और जबरदस्त कंटिन्यूटी आपकी बना दूंगा। तो हम स्टार्ट करते हैं आज वाक्यगत अशुद्धियां। याद रखें भक्तिकाल का टेस्ट जरूर जरूर देना है। मैं कल की क्लास में आऊंगा तो भक्तिकाल का रिजल्ट आपको बता दूंगा शाम को, कल शाम को, ठीक है। वाक्यगत अशुद्धियां आज हम एक छोटा सा टॉपिक करते हैं। तो कुछ आठ नौ प्रकार के वाक्यगत अशुद्धियां हैं, तो उनको जानते हैं, क्योंकि जैसे ही वाक्यगत अशुद्धियां होगी तो हम कोशिश करेंगे कल या परसों एक टेस्ट लेंगे वाक्यगत अशुद्धियों का, क्योंकि मेरी नजर में जो वाक्य वाक्य शुद्धि एक टॉप, जो टॉपिक लगता है, ये व्याकरण का सबसे कठिन टॉपिक है। जो बड़े-बड़े विद्वान जो हैं वो भी कहीं ना कहीं इसमें मात खा जाते हैं। तो यूं मान लीजिए सबसे कठिन टॉपिक है, लेकिन इसमें <clears throat> सरल उदाहरणों का समावेश करके आप तक बहुत सरल तरीके से पहुंचाया है।
देखिए, शब्द शुद्धि के साथ साथ वाक्य शुद्धि का भी एक महत्वपूर्ण स्थान माना जाता है। और वाक्य में जैसे अनावश्यक शब्द आ जाता है कई बार, कई बार अनुपयुक्त शब्द आ जाता है, ये दोनों बातें अलग अलग है। अनावश्यक और अनुपयुक्त, अनुपयुक्त यानी जो वाक्य के अकॉर्डिंग बिल्कुल नहीं है, वो शब्द ही गलत है, वहां पर उस शब्द का प्रयोग हो ही नहीं सकता, वो उपयुक्त ही नहीं है। अनावश्यक यानी एक्स्ट्रा दे देना, है ना, इसकी जरूरत कहां थी, ये तो अनावश्यक है। तो अनावश्यक शब्द की वजह से अशुद्धि आ जाती है, कई बार अनुपयुक्त शब्द की वजह से अशुद्धि आ जाती है, कई बार सही क्रम या अन्विति न होने के कारण अशुद्धि आ जाती है। तो कई बार लिंग संबंधी, कई बार वचन संबंधी, कई बार कारक संबंधी, इस प्रकार की कई अशुद्धियां हमें देखने को मिलती है। सर्वनाम एवं क्रिया का प्रयोग न होने से भी वाक्य कई बार क्या हो जाता है, अशुद्ध हो जाता है। तो ये वाक्य की गत अशुद्धियां हैं और कठिन टॉपिक में से एक है। तो जैसे अनावश्यक शब्द के कारण जो शुद्धियां होती है वो किस टाइप की होती है, आपको सरल उदाहरणों से आज समझना है और कल की क्लास में आपको 50 क्वेश्चन का एक शानदार टेस्ट देना है और वो टेस्ट निश्चित रूप से लाइव रखना, टेस्ट अपने सारे लाइव होते हैं। जैसे मैं प्रातःकाल के समय उठता हूं, तो आप जानते हैं प्रातःकाल के समय, तो यहां पर काल और यहां पर समय, इन दोनों का एक साथ मतलब उपयुक्त जो है, उपयोग जो है वो अनावश्यक है। अगर प्रातः काल दे दिया इसका मतलब समय नहीं, <clears throat> ये समय, ये शब्द ही गलत आया है। जज ने उसे मृत्यु दंड की सजा दी, तो मृत्यु दंड भी दे दिया और सजा दे दी, तो मृत्यु दंड दिया सीधा ये होना चाहिए था, तो यहां पे क्या है, सजा एक्स्ट्रा शब्द आ गया। इसी तरह से जज ने उसे आ, सारे देश भर में यह बात फैल गई। जब यहां पे सारे देश हो गया तो ये भर लगाने की बात कहां, या तो यूं होना चाहिए था देश भर में यह बात फैल गई तो हम इस सारे को क्या कर देते, कट देते। तो कई बार एक ही अर्थ को प्रकट करने वाले जब दो शब्द आ जाते हैं तो वहां पे होता है अनावश्यक शब्द, शब्द संबंधी अशुद्धि। समझ रहे बात आप, ठीक है। इसके अलावा देखो आप आ, ये देख सकते हो सारे देश में यह बात फैल गई। उसके बाद देखिए विंध्याचल पर्वत हिमालय से प्रा, प्राचीन है, तो विंध्या अचल, अचल का मतलब ही क्या होता है, पर्वत होता है। तो फिर यहां पर हमें पर्वत लगाने की जरूरत कहां थी, विंध्याचल हिमालय से प्राचीन है, सिंपल सी बात होती, लेकिन अनावश्यक शब्द दे दिया। इसी तरह से किसी और दूसरे से परामर्श लीजिए, जब बात कर दी किसी और से, तो किसी और का मतलब ही क्या होता है, दूसरे से। किसी और का मतलब ही क्या होता है, दूसरे से। तो यहां पे सीधा होना चाहिए किसी और से परामर्श लीजिए, इस शब्द की आवश्यकता ही नहीं थी। अब इसमें होता क्या है, ये सर हम ठीक है हम पहचान लेंगे सर इस तरह से, लेकिन कई बार क्या होता है कि एग्जाम में वो वाक्य दे देता है बीच में से, और वाक्य देकर आपसे ये पूछता है कि इस वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है, इस वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है। तो आपको यह भी ध्यान रहना चाहिए भी अनावश्यक शब्द संबंधी जो अशुद्धि है वो किस टाइप की होती है, ठीक है ना। आप जानते हैं संस्कृत विभाग में संस्कृत विभाग में फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की वैकेंसी आ चुकी है। अगर आप तैयारी कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कर रहे हो तो ये ना सोचें कि दोनों ग्रेड में जो SCHOOL LECTURER है और जो सेकंड ग्रेड है दोनों में पद कम है, ये बात बिल्कुल ना सोचें। आपको कितने पद चाहिए? आपको तो एक पद चाहिए। आपकी हिम्मत आप दिखाइए तो सही, आप अपना जज्बा दिखाइए, भाई क्या आएगा। मैं इतना जानता हूं, साहित्य जो आपको करवा दिया उसमें से 90% क्वेश्चन आपको उस साहित्य में से मिलेंगे, इन क्लासेज में से आपको 90% मिलेंगे। व्याकरण में जो लॉजिकल चीजें मैं आपको सिखा रहा हूं उससे बाहर पे प्रश्न नहीं जाएगा। आज आप मुझे जानते हो तो इसी हिंदी व्याकरण के कारण जानते हो, है ना। शिक्षण विधियां संस्कृत विभाग के पेपर से पहले पहले, क्योंकि इसके जस्ट बाद मैं स्नातक और शिक्षण विधियां दोनों स्टार्ट कर दूंगा, तो फिर वो बोलो कहां रहा सेकंड ग्रेड का कोर्स पूरा, और फर्स्ट ग्रेड के अंदर मनोविज्ञान, सिर्फ मनोविज्ञान बचेगी, क्योंकि स्नातक के साथ स्नातकोत्तर भी चलेगा, तो उसके बाद तो फिर मनोविज्ञान बचेगी। तो आप लोग ध्यान रखें, मैं सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड को दोनों को साथ साथ लेकर चल रहा हूं। जहां जो सब्जेक्ट अलग होंगे उसकी क्लासेस मैं अलग दे दूंगा, जैसे पहले मैंने काव्य शास्त्र और साहित्य में भी दी है। तो आप तो संस्कृत विभाग की वैकेंसी को यूं मान लीजिए ये सेमीफाइनल है और फाइनल आएगा उसमें। कुछ लोग सेमीफाइनल में ही हो सकता है जंग जीत ले, बहुत अच्छी बात है। कुछ लोग मान लो इस नजदीक जाकर रहे तो उनको लगे कि चलो यार अगली बार तो अपन इतना नजदीक पहुंच गए इस पेपर में, अगली बार तो अपनी सीट पक्की है। तो पॉजिटिव रहें, सकारात्मक रहें। और संस्कृत विभाग में अगर आपने अब तक फॉर्म नहीं भरा है तो फॉर्म भर दें। कल सुबह सात बजे आपको एक सरप्राइज मिलेगा, उसके लिए भी तैयार रहें। सर क्या है अभी बता दो, अभी मैं फिर बता दूं, अगर आप में से अभी भी कोई लेट आया और क्लास में comment कर रहा है कि सर मेरी किताब नहीं आई अभी तक नहीं है, Whatsapp नंबर आपके पास है, मैडम बराबर पर कॉल अटेंड कर रहे हैं। जो भी आ, कुछ मिस हो गए हैं एड्रेस, ठीक है, कि भाई, भाई किताब जो है एक नाम के होने के कारण किसी और को, तो वो छोटी मोटी जो दो चार की प्रॉब्लम है वो सही हो जाएगी। विशेष रूप से मैं करतार चौधरी किशनगढ़ का नाम ले रहा हूं, क्योंकि उनको मैंने व्यक्तिगत कॉल करके भी कहा है कि आपके पहले एड्रेस गलत था, उसके बाद मैंने किताब डिस्पैच करवा दी है, फिर भी अब तक नहीं पहुंची है, तो उनके वो नंबर क्यों नहीं मिल रहे, तो वो मैं आप बराबर ध्यान दे रहा हूं। एक भी स्टूडेंट निराश नहीं होगा भाई, ये प्रयास ही अपने आप में कर सकते हैं। बाई चांस किसी की मान लो सपोज पहुंची ही नहीं किताब एक आध की, लेकिन हमारे पास डिलीवर्ड की रिपोर्ट आती है, झूठ तो कोई बोल ही नहीं सकता, तो हमारे पास पर डे डिलीवर्ड की दो सौ ढाई सौ रिपोर्ट आ जाती है कि हाँ डिलीवर्ड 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 है ना, तो हम वो सारी चेक कर रहे हैं कि किस किस की हो गई और किस किस की नहीं हुई है, तो हम चेक ही कर सकते हैं। फिर भी मैं कह रहा हूं इस प्लेटफॉर्म से NDC परिवार का परिवार बोल दिया ना, क्लास नहीं बोला ना, परिवार मतलब परिवार, परिवार का कोई भी स्टूडेंट निराश नहीं होगा। और आपने किताब, और जो मैं बता दूं जिन्होंने किताब अब तक नहीं लिया वो ऑनलाइन बुकिंग से ज्यादा जो दूर दराज हैं वो ऑनलाइन बुकिंग करें, क्यों अब हम दो दो चार चार किताब ही पैक कर रहे हैं। जैसे अब कल पैक हुई, कल शायद सत्ताईस किताब ऑनलाइन बुक हुई है, हम आज हमने लिस्ट तैयार कर ली, कल हम डिस्पैच करवा देंगे। समझ रहे हो बात आप? तो जो नजदीक है, जो सिटीज में है, सूरतगढ़ में, गंगानगर में, जैतसर में, अपने जयपुर में, कोटा, बांसवाड़ा, सिटी, सब सिटी में जो बड़ी बड़ी दुकानें वहां पर पहुंच चुकी है। आप जाएं, कवर दिखाएं, कवर के पीछे बीआरसी पब्लिकेशन अगर नहीं मिली है तो उनसे बात करवा दें, किताब पहुंच जाएगी। बाकी सब जगह किताब हमने पहुंचा दी है। और आपको बता दूं, लगभग हमने मतलब अब तक जो है इक्कीस सौ इक्कीस सौ के लगभग तीन से चार बार जो है प्रिंट करवाई और तीन से चार बार जो है किताब डिलीवर्ड कर चुके हैं। जो मेरा टारगेट था दस हजार, वो पहुंचा तो नहीं खैर, लेकिन उसका सेवेंटी एट्टी परसेंट, सिक्सटी परसेंट जो है वो टारगेट पूरा हुआ। और अभी कल फिर से इक्कीस सौ प्रतियां जो है वो छप जाएगी और दुकान पूरे राजस्थान में डिलीवर्ड हो जाएगी। तो आपकी दुकानों में किताबें पहुंच चुकी है, अब आप किताब आराम से ले सकते हो। और टेस्ट जो हैं वो बढ़िया दें। किताबों में हमने बहुत कुछ सब मतलब अच्छी चीजें ऐड की है और अनावश्यक जो विवरण होता है उससे बचने का प्रयास किया। तुलसीदास जी की रचना है, कौन सी रचना अखिल ज्ञान का सागर है, किसमें तुलसी के जीवन से प्रभाव पड़ता है, किसमें कितने छंद हैं, कब आई, बस इतनी सिंपल सी बातें। आरपीएससी के दृष्टिकोण से शानदार किताब है, चाहे आप सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप स्कूल व्याख्याता की तैयारी। अनुपयुक्त शब्द कैसे होते हैं? सीताराम की स्त्री थी, स्त्री हो ही नहीं सकती सर, वो तो है तो स्त्री, स्त्री नहीं वो पत्नी थी। ये अनुपयुक्त शब्द है, ये अभद्र शब्द है, ये सभ्य समाज में प्रयुक्त होने लायक शब्द नहीं कि वो मेरी लुगाई है, नहीं, पत्नी है, अर्धांगिनी है। शब्द हर चीज का, हर मतलब हर चीज का आ, मतलब हर बात को कहने का एक तरीका होता है, मर्यादा होती है, हर रिश्ते की भी एक मर्यादा होती है। आकाश में तारे चमक रहे हैं, चमकना नहीं, टिमटिमान। तारे क्या करते हैं? टिमटिमाते हैं। वह दही जमा रही है, दही कैसे जम सकता है? जमता तो दूध है। साहब मैं आटो पिसवा लाऊं, आटो तो पहले ही पिसरोड़ो हुआ है, आटा कैसे पिसवाओगे? मैं गेहूं पिसवा के ला रहा हूं, है ना। वह दूध जमा रही है, उसके गले में बेड़ियां हैं, बेड़ियां तो पैरों में पड़ती है। तो यह अनुपयुक्त शब्द है। यहां पर क्या होता है, पूरा शब्द का शब्द ही चेंज होता है। चिंता एक भयंकर व्याधि है, चिंता मानसिक है, और जो मानसिक होती है वो आदि, और जो शारीरिक होती है वो व्याधि। तो ये सारी चीजें क्या है, ये अनुपयुक्त शब्द संबंधी अशुद्धि है। कई बार हम बात कर, हमें बहुत सी चीजों का लिंग ही नहीं पता कि भाई स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। तो लिंग संबंधी अशुद्धियां भी, यह एकांकी बहुत अच्छी है, हमने देखा इसके पीछे ई आ रही है तो ये अच्छी होगी, लेकिन एकांकी एक गद्य विधा है और याद रखें ये, ये इंपॉर्टेंट है, एकांकी बहुत अच्छा है।
सत्य बोलना उसकी आदत था, आदत स्त्रीलिंग शब्द है तो आदत की जगह क्या आएगा? थी, आदत थी। आत्मा अमर होता है, ध्यान रखें। हम हालांकि स्त्रीलिंग पुल्लिंग में तो आत्मा को यूं मतलब कई हम अब विवाद करते हैं कि भाई स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, नहीं इसमें तो दोनों ही है, ये तो ये है, है ना, समझ रहे हो बात आप। लेकिन देखिए आत्मा अमर होती है, हम आत्मा को स्त्रीलिंग मानकर ही चलते हैं, ये आप सब जानते हैं। ब्रह्मपुत्र असम में बहता है, ब्रह्मपुत्र नदी है, नदी है तो वो क्या होगी? बहेगी। उसका ससुराल, हाँ ये देखिए उसका ससुराल जयपुर में है, जबकि होगा क्या? उसकी ससुराल जयपुर में। तो सर ये उसकी क्यों हुआ, उसका क्यों नहीं हुआ? देखो बात यह है कि ससुराल शब्द सास से क्या बना है? ससुर बना है, और ससुर से क्या बना है? ससुराल बना है। तो इसके मूल में तो स्त्री है ना, तो कुल मिला के उसकी ससुराल जयपुर में है। तो इस कारण से यहां पर ये कुछ शब्द आ जाते हैं, ये क्या आ जाते हैं? लिंग संबंधी अशुद्धियां, मतलब कुछ शब्दों का लिंग हम गलत गलती से चेंज कर देते हैं, जिसमें से ये बहुत अच्छा वाक्य है, ये जरूर ध्यान रखना। फिर अगला स्टेप जो आता है वो वचन संबंधी अशुद्धियों का आता है, है ना, वचन संबंधी अशुद्धियों का आता है। जैसे वृक्षों पर कौवा बोल रहा है, शुद्ध, वृक्षों पर कौवा, इतने सारे वृक्षों पर कौवा कैसे बोल सकता है? एक वचन के साथ एक वचन, बहुवचन के साथ बहुवचन। वृक्षों पर कौवे बोल रहे हैं तो, तो सही हो जाता, वृक्षों पर कौवा बोला नहीं, वृक्ष पर कौवा बोल रहा। यह दस रुपया का नोट है, जब बहुवचन है दस रुपया मतलब एक से अधिक है, इसका मतलब तो यह दस रुपए का नोट है, रुपए दस हैं, रुपए, रुपया तो एक होता है, दस रुपया वो अशुद्धि आ गई। हिंदी और अंग्रेजी मेरी भाषा है, दो हो गई तो फिर भाषा कैसे है? भाषा तो एक होती है, भाषाएं हैं तो यहां पे क्या हो जाएगा? भाषाएं। प्यास के मारे उसका प्राण निकल गया, प्राण निकल गया, प्राण को हमेशा बहुवचन माना जाता है। हम जब लिंग पढ़, लिंग पढ़ेंगे तब हम देखें प्राण बहुवचन माना जाता है, तो मेरे तो प्राण निकल गए। विधि का नियम बड़ा कठोर होता है, विधि का नियम कठोर होता है, एक ही नियम कठोर होता है क्या? बाकी नहीं होते? विधि के नियम बड़े कठोर होते हैं, यही चीजें ध्यान रखना। अब कहते हैं सर कुछ और वाक्य लाओ, कुछ नए वाक्य लाओ, वो सारे प्रैक्टिस सेट में होंगे और कल लाइव टेस्ट होगा, उस वक्त मैं आपको बहुत शानदार शानदार कठिन, और कल जो पचास क्वेश्चन होंगे उसमें से जो तीस भी क्रॉस कर जाता है ना, वो वाक्य सीख चुका है, और तीस भी क्रॉस नहीं, बाकी सारे टॉपिक में आप चालीस चालीस बोलता हूं, मैं भी बोलता हूं, लेकिन इसमें तीस प्रश्न अगर सही कर देते हो आपको अशुद्धि संशोधन काफी हद तक आता है, क्योंकि अक्सर गलती करने वाले इसी टॉपिक में गलती करते हैं और समझदार आदमी ऐसे टॉपिक को ढंग से पढ़ता है। तो अब आइए पढ़ते हैं।
क्रम भंग संबंधी अशुद्धि, जो सबसे इंटरेस्टिंग अशुद्धि है वो यही है। कैसे? यहाँ पर शुद्ध गाय का घी मिलता है, जबकि यहाँ क्या होना चाहिए? गाय का शुद्ध घी मिलता है, है ना, गाय का शुद्ध घी। हनुमान पक्के राम के भक्त हैं, हनुमान राम के पक्के भक्त हैं, ऐसा होना चाहिए था। यहाँ पे वाक्यों को तोड़ मरोड़ कर इधर, सॉरी, वाक्यों के जो शब्द हैं वो इधर उधर कर दिए जाते हैं, यानी इसमें जो है क्रम भंग संबंधी दोष है। ये शायद इस टाइप का दोष आप जानते हैं, हमारे काव्य शास्त्र में जो दोष पढ़ते हैं वहां पर भी आ सकते हैं। दोष मैंने यूट्यूब पे करवा रखे हैं, छंद करवा रखे हैं, अलंकार करवा रखे हैं, रस करवा रखे हैं, गुण करवा रखे हैं, रीति करवा रखी है, शब्द शक्ति करवा रखी है, साहित्य पूरा कंप्लीट करवा रखा है, व्याकरण चल रही है, इसके बाद स्नातक स्नातक स्तर जो है वो भी करवा देंगे, ऑब्जेक्टिव प्रश्नोत्तरी संबंधित सब कुछ बराबर हर टॉपिक के बाद हो रही है। इसके अलावा आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए सिर्फ थोड़ा सा समय और रेगुलर क्लासेस देखें। मैं भले ही एब्सेंट कर दूं, लेकिन इतना कंटेंट मैंने दे रखा है कि आप चाहे तो नियमितता रख सकते हैं, ठीक है। और मेरे प्रयास आपको कल सुबह सात बजे, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, इसका मतलब कुछ, कुछ अच्छा होगा, कुछ तो अच्छा होगा। स्वामी दयानंद का देश आभारी रहेगा, तो स्वामी दयानंद का देश आभारी या देश स्वामी दयानंद जी का आभारी रहेगा। तो यहाँ पे क्या कर दिया हमारा, हमने पढ़ते हैं वाक्य पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि वाक्य विन्यास क्रम जो होता है उसमें सबसे पहले कर्ता आता है, फिर कर्म आता है, फिर क्रिया आती है, तो उसी क्रम से इनमें प्रयुक्त, यानी जो कारक जब हम पढ़ते हैं तो कारकों का भी एक क्रम होता है कि कौन सा कारक कहाँ आना चाहिए। ये जो अक्सर आ, मैं आपको बता दूं बता दूं कि कारक पढ़ते हैं, मैंने बहुत जगह देखा है कारक पढ़ते हैं, लेकिन कारक में कभी कोई क्रम नहीं बताता कि सबसे पहले किस कारक का प्रयोग, सबको पता है कर्ता, कर्ता के बाद कौन सा आना चाहिए। मान लो एक वाक्य में आठ के आठ कारक हैं तो फिर सबसे पहले कौन सा आएगा, सबसे बाद में कौन सा आएगा, ये सारी चीजें आपको देखनी पड़ेगी। इसलिए नहीं कि नहीं एकदम क्रम से जैसे लिखे हुए होते हैं वैसे ही आते हैं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, क्योंकि पीछे और लास्ट वाला संबोधन होता है और संबोधन तो हमेशा सबसे पहले आता है, तो फिर वो तो सबसे पहले आना चाहिए, तो ये जरूर ध्यान रखें। सीता के गले में एक मोतियों का हार है, एक ही मोतियों का हार, ये कैसे हो? मोतियों का एक हार होना चाहिए, मोतियों का एक हार होना चाहिए था। वे पुराने कपड़े के व्यापारी हैं या वे कपड़े कपड़े के पुराने व्यापारी हैं, बस ये क्रम भंग संबंधी अशुद्धि है। कल टेस्ट होगा, जरूर अटेंड करना, ठीक है ना। कारक संबंधी अशुद्धि, कारक संबंधी अशुद्धि। देशभक्त बड़ी बड़ी यातनाओं को, देशभक्त बड़ी बड़ी यातनाओं को सहते हैं, देशभक्त बड़ी बड़ी यातनाओं को सहते हैं। बहुत अच्छा प्रश्न है, देशभक्त बड़ी बड़ी यातनाओं को सहते हैं, ये कारक संबंधी है। लेकिन आप ध्यान से देखिए, यातनाओं को अनावश्यक आप कारकीय विभक्ति क्यों लगा रहे हो? देशभक्त बड़ी बड़ी यातनाएं सहते हैं, बस सिंपल सी बात। ये एक कठिन प्रकार की अशुद्धि है, क्योंकि देशभक्त बड़ी बड़ी यातनाओं को सहते हैं, कोई गलती नजर ही नहीं आ रही सर, हम क्या करें। याद रखें यहां पर ये सब कठिन चीज है, इसको ध्यान से। अभी और वाक्य देखो, दवा रोग को समूल से नष्ट कर दिए। जब समूल लगा दिया सर, तो दवा, दवा रोग को समूल नष्ट करती है। समूल से मतलब मूल से, जड़ सहित, और समूल का मतलब यही सेम होता है। तो ये अनावश्यक कारक के संबंधी विभक्ति। उसने पत्नी का गला घोंट कर मार डाला। उसने पत्नी का गला घोंट कर, गला घोंट, गला घोंट कर, तो गला घोंट दिया तो आदमी जीवित थोड़ी रहता है कि भाई गला घोंट कर मार डाला। ये मार डाला लिखने की जरूरत कहां थी? गला घोंट डाला, इसका मतलब ही क्या हो गया? इसका मतलब ही हो गया उसके हैप्पी बर्थडे हो गया है। उसने न्यायाधीश को निवेदन किया। ये बहुत गजब क्वेश्चन है, बहुत गजब क्वेश्चन है। ये मैं कारक बताऊंगा ना आपकी बार, तो मैं बहुत शानदार चीज बताऊंगा आपको। कुछ टॉपिक में आपको ऐसा लगता भी होगा कि सर ये तो बड़ा सिंपल है, क्योंकि वो आपको आता है। कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं जिनमें ज्यादा कुछ एक्स्ट्रा मतलब ना पांडित्य प्रदर्शन करने की आवश्यकता नहीं रहती, लेकिन कुछ टॉपिक इतने अच्छे होते हैं कि उनमें जो बच्चों पर, बच्चों तक जिनका कंटेंट अच्छा नहीं पहुंचा हुआ होता, उनको जब समझाया जाता है तब बड़ा आनंद आता है। जैसे वाच्य टॉपिक आपको करवाया था, उसमें आपको तीन चार चीजें बता दी, उसके बाद वाच्य किसी का गलत ही नहीं होता, बस ये चीज होती है। तो उसने न्यायाधीश को निवेदन किया, जबकि उसने न्यायाधीश से निवेदन किया, न्यायाधीश से निवेदन किया, ये बहुत अच्छा है। अब इनमें ये वाक्य लेना, और आप चाहे तो comment अभी भी कर सकते हो, लेकिन मैं आपको बात जब कारक करूंगा तब इस वाक्य को याद दिलाऊंगा आपको, इस वाक्य को याद दिलाऊंगा कि इसमें कारक कौन सा है। सर इसमें तो साफ दिखाई दे रहा है करण कारक, अपादान कारक, ये दो में से तीसरा उत्तर आप दे नहीं सकते, तो आप तो या तो करण बताओगे या फिर अपादान बताओगे। लेकिन यहां पर क्या लॉजिक रहेगा, वास्तव में ये दोनों में से कोई एक है या कोई तीसरा कारक है, इस पर हम चर्चा करेंगे। हो सकता है अगला टॉपिक लूं या फिर समास के बाद लूं, लेकिन कारक टॉपिक बहुत जोरदार लूं। आज संसद में बजट के ऊपर बहस हुई। बजट के ऊपर चढ़कर बहस की क्या? बजट के ऊपर का मतलब हो गया उसके ऊपर, है ना, उसके ऊपर, ऑन, ऑन नहीं भाई, बजट पर बहस की। बजट एक प्रक्रिया है। बजट के सर आज बजट पेश होगा, बजट कोई वस्तु थोड़ी है, बजट एक प्रक्रिया है। चुनाव कल होंगे, चुनाव कोई प्रक्रिया, चुनाव कोई वस्तु थोड़ी, चुनाव एक प्रक्रिया है। विवाह एक प्रक्रिया है, समझ रहे हो बात आप? बजट फ्रांसीसी शब्द जिसका शाब्दिक अर्थ होता है थैला। क्या होता है? थैला। सर्वनाम संबंधी अशुद्धि।
बजट प्रस्तुत, सर्वनाम संबंधी अशुद्धि चली। मेरे को सौ रुपए दीजिए, मेरे को, तो हम जानते हैं अशुद्धि पकड़ में आ गई। अच्छा अब ध्यान से समझना, यहाँ है मेरे को, है ना, और हमने कहा कि नहीं मेरे को नहीं आएगा, मेरे आएगा, और वहाँ अभी हमने पढ़ के आए यहाँ पे को नहीं आएगा। ध्यान रखें ये कारक संबंधी अशुद्धि और सर्वनाम संबंधी अशुद्धि कई बार जब पूछ लेते हैं वाक्य देकर कि निम्न, इस वाक्य में, प्रस्तुत वाक्य में निम्न में से को किस प्रकार की अशुद्धि है, तब गड़बड़ हो जाती है कि अरे ये कौन सी है, को मेरे को है, सर्वनाम भी है, कारक भी लग रहा है, को विभक्ति गई है। ये ध्यान रखना जरूरी है कि सर्वनाम संबंधी अशुद्धि में हमेशा ये जो मेरे, मुझे, तुम, तुमने, इनमें ही परिवर्तन होता है। ये इंपॉर्टेंट बात है। मुझे सौ रुपए की आवश्यकता, मैं उनको मिल, मिलकर प्रसन्न हुआ, उनको नहीं उनसे। यहां पर कारक की विभक्ति नहीं है, बल्कि यहां पर सर्वनाम संबंधी विभक्ति है, उनको की जगह उनसे होता है। तेरे को कहां जाना है, तेरे को नहीं होता, तुम्हें होता है। अब वहां पे ऑप्शन में आपको तुझे भी मिलेगा, गलत है, तुम्हें कहां जाना है। आपका उत्तर मुझसे अच्छा है, आपका उत्तर मेरे उत्तर से अच्छा होना चाहिए, मुझसे अच्छा है, ये तो हो ही नहीं सकता। वह आपको देखो, आपका उत्तर मुझसे तो और उत्तर मेरे उत्तर से, है ना। अब ऐसे वाक्यों में पता ही नहीं चल पाता कि किस टाइप की अशुद्धि है, इसलिए कहता हूं प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा कर सकें। अभी ये साहित्य के जो पंद्रह टेस्ट का शेड्यूल है, आज दूसरा टेस्ट हो गया, हर दो दिन बाद एक टेस्ट है, हर दो दिन बाद एक टेस्ट है। टेस्ट सीरीज अगर आप में से कोई ज्वाइन करे तो ध्यान रखना, मैं फिर कह रहा हूं अभी तक वैकेंसी आई नहीं है, बाद में बहुत पछताओगे, ठीक है ना। इसलिए कह रहा हूं संपूर्ण पाठ जो व्याकरण नहीं, सॉरी पाठ्यक्रम वाली जो शुद्धि है, सॉरी टेस्ट सीरीज है, वही ज्वाइन करना, संपूर्ण पाठ्यक्रम वाली। अब इसके अलावा जैसे आ, क्या नाम है, मैं भूल गया नाम, चारण साहब हैं अपने पाली के, शायद एसआई की तैयारी कर रहे हैं। एसआई के लिए सर हम एसआई की तैयारी कर रहे हैं सर, कुछ आप मतलब सॉल्यूशन बताओ। एसआई वालों के लिए ये क्लासेस जो अभी चल रही है ये किसके लिए है? एसआई के लिए नहीं है क्या? ये एसआई के लिए तो है। व्याकरण में जब पूरी करवा रहा हूं और एसआई के अंदर पूरा व्याकरण का एक पेपर होता है, तो आप मतलब बार बार इधर उधर comment करने के बजाय आप एक अपना अपनी वो कहते हैं ना कि दिशा निश्चित कीजिए। मानता हूं कि मोटी मोटी फीसें हैं, सब कुछ है, आप सही हैं, आपकी भावुकता भी सही है और आपका जो मतलब जो है ना उत्सुकता है वो भी सही है, सब कुछ सही है, लेकिन इससे सिलेक्शन नहीं होता। आप अगर सिलेक्शन करवाना चाहते हैं, आप निश्चित रूप से विद्वान हैं, आप किताबें जो इतना एक्साइटेड है वो किताबें भी अच्छी पढ़ रहा होगा, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप क्रमबद्ध रूप से क्लासेस देखते चलिए व्याकरण। रही जीके की बात, तो जीके एसआई के अकॉर्डिंग तो एक विश्व जीके वगैरह सारा होता है, तो एसआई के अकॉर्डिंग जीके तो यूट्यूब अपने यहाँ इस प्लेटफॉर्म, हाँ हम फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड के अंदर जो जीके आता है वो सारा करवाएंगे, और उसके लिए जो मैडम की क्लासेज हैं वो रिकॉर्ड करनी हमने स्टार्ट कर दी। दो चार क्लास एडवांस हो जाए हमारे पास, उसके बाद आपको मिल जाएगी, और कल हो सकता है मैडम का आपको वीडियो भी मिल जाएगा, ठीक है। तो आप थोड़ा सा एक बार व्याकरण से जुड़े रहिए, फिर मैं आपको एसआई के अलग वीडियो के माध्यम से रणनीति देता हूं।
वह आपको और मुझको देख रहा था, वह आपको और मुझको देख रहा था, यानी ये बार बार को लगाने की आवश्यकता ही नहीं है। वह आप और मुझे देखकर भाग गया, मैं आपको रियल बता रहा हूं, ये बहुत अच्छा वाक्य है। वह आप और मुझे देखकर भाग गया, ये बहुत अच्छा वाक्य है। ऐसे वाक्यों में गलती, अभी तो आपको लग रहा है कि नहीं कर देंगे कर देंगे, हाँ ये तो ऐसे होगा ऐसे होगा, नहीं, जब प्रश्न सामने होता है और उस वक्त अगर आप कर देते हो तो ही आप कर पाते हो, वरना नहीं हो पाता है। अब आइए क्रिया संबंधी अशुद्धि। मैंने तुम्हारी बहुत प्रतीक्षा देखी, तो आपको ये पता चलना चाहिए प्रतीक्षा देखी नहीं जाती, प्रतीक्षा की जाती है। राम ने गुरुजी से प्रश्न पूछा, तो यहाँ पे राम ने गुरुजी से प्रश्न पूछा, तो प्रश्न पूछा की जगह नहीं होता, प्रश्न हमेशा किया जाता है। इन बातों का आपको ध्यान में होना चाहिए। मैंने ये सारे वाक्य अपने जो नवीन हिंदी व्याकरण रचना प्रबोध है उसी से लिए हैं। आपको उस किताब को भी ढंग से पढ़ना चाहिए। आप व्याकरण कहीं से भी पढ़ रहे हो, सर आपकी किताब कब आएगी व्याकरण की, मेरी अभी एक बार इस किताब में पूरा एक बार रीडिंग करेंगे, कोई जो भी त्रुटियाँ रही वो भी उन बच्चों को सबको सुधरवाएँगे। सब बच्चों को बोल दिया कि भाई मैं एप्लीकेशन पर किताब करवाऊंगा, ताकि एक आप पढ़ोगे तीन सौ रुपये टाइम लगेगा, मैं रोज बीस पेज पढ़ाऊंगा। बीस पेज का मतलब होता है, आप देख लीजिए बीस पेज का मतलब होता है रोज अगर हम बात करें बीस इंटू बीस तो बीस दिन के अंदर चार सौ। चलो मान लिया किसी दिन क्लास नहीं ले पाए, कुछ हो गया, अपन पंद्रह इंटू बीस करते हैं ना तो अभी तीन सौ पेज हो जाते हैं। बाकी अड़सठ पेज तो जो हैं वो किसके हैं, सिर्फ ऑब्जेक्टिव के हैं। अगर अपन दस पेज भी पर डे पढ़ते हैं तो भी आप देख लीजिए दो सौ पेज हो जाते हैं। यानी अगर दस इंटू तीस एक महीने में ये किताब अपने को करनी है। और हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन पर जिन्होंने संपूर्ण पाठ्यक्रम वाली टेस्ट ले रखी है, मैं बता दूँ एक तरह से आपके लिए वो एक कोर्स हो गया। हालाँकि देखिए वही बच्चे हैं कुछ जिन्होंने ये मात्र चार सौ रुपए में पांच सौ रुपए में टेस्ट सीरीज परचेज की थी। मैंने उस वक्त भी कहा था कि विश्वास रखिए, रेट अगर बढ़ गई तो डाउन नहीं। फिर भी मैंने राम आ, मंदिर प्राण प्रतिष्ठा वाले दिन मैंने एक जो है ऑफर दिया, क्योंकि मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी, और उस दिन मैंने आपको ऑफर दिया, उसमें बहुत लोगों ने फायदा उठाया। और अभी भी कह रहा हूं, आगे वैकेंसी के बाद इस संपूर्ण पाठ्यक्रम वाली टेस्ट सीरीज जो है वो ये कोर्स में कन्वर्ट हो जाएगी, तो बाद में इसका मूल्य बढ़ सकता है, इसलिए आज ही परचेज करें। और इस किताब को मैं कल से ही स्टार्ट करवा रहा हूं, कल से मतलब कल सोमवार से ही मैं स्टार्ट करवा दूँगा। कल तारीख है पांच, यानी पांच मार्च तक या दस मार्च लास्ट खींच के मानो दस मार्च तक इस किताब को जिन्होंने भी परचेज की है हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन के स्टूडेंट्स में से, उनको सबको ही मैं कंप्लीट करवा दूँगा एक बार। और इतिहास तो बना के जाएँगे, एक हजार सिलेक्शन निकालेंगे इसी प्लेटफॉर्म से, ये मान के चलो।
कौन कौन इसमें शामिल होता है, कौन कौन लेता है, कौन कौन मेहनत करता है, वो देख लें। आपको लग रहा है कि मैं इतने दिन क्लास नहीं ली तो मैंने मेहनत नहीं की, मैं रात दिन लगा हुआ हूँ। मैडम जो जिनको आप कॉल कर रहे हैं किताबों के लिए, सर मेरी नहीं आई, मेरी नहीं आई, कई वीडियोस भेज रहे हैं, धन्यवाद दे रहे हैं, मैं वो भी शेयर कर रहा हूँ। मैडम कह रहे हैं सर आप इतने दिन इतने कॉल्स अटेंड कैसे कर लेते हो, इतने मैसेज। परसों आके मुझे बोला सर साढ़े चार सौ कॉल आए, कल आके बोला सर साढ़े तीन सौ, अब धीरे धीरे कम होने सर ढाई सौ कॉल, और सर दो सौ ढाई सौ मैसेज आ रहे हैं, सर सरदर्द होने लग जाता है, मतलब बाकी सारा काम भूल जाते हैं। आप इतना सारा मैनेज करके क्लास लेना, ऑफलाइन लेना, स्कूल जाना, घर का ये कर कैसे ले रहे? मैंने कहा इसीलिए मुझे आप लोग आपकी जरूरत पड़ी कि भाई एक कोई संभालने वाला हो। याद रखिए बहुत मेहनत कर की है और उसका फल बहुत, अभी तक तो बहुत लंबी मेहनत करनी है, क्योंकि एक हज़ार सिलेक्शन के लिए बहुत लंबी मेहनत करनी है। लेकिन ये वादा है, मैं यहाँ एक्सपेरिमेंट करने के लिए नहीं आया, मैं यहाँ पे इसलिए नहीं आया कि देखते हैं कोशिश करते हैं हो जाए एक हज़ार सिलेक्शन तो बढ़िया बात, नहीं, मैं एक हज़ार सिलेक्शन लेकर रहूंगा। समझ गए बात आप? मैं जीतने के लिए ही आया हूं। हारना या कोशिश करना, कोशिश अक्सर करते रहिए, कोशिशें अक्सर कामयाब होती है, लेकिन मैं यहाँ जीतने के लिए आया हूँ और जीत कर ही जाऊंगा। बस इस बात को दिमाग में रखें, मेहनत मेरी एक परसेंट भी कमी नहीं रहेगी। अभी तक आपको लग रहा होगा इतना सरल, अभी तक तो जैसे ये आज पैटर्न देख रहे हो उसमें अशुद्ध शुद्ध अशुद्ध शुद्ध अशुद्ध शुद्ध है। आगे एक पैटर्न और लाऊंगा इसी, इसी टॉपिक का, जिसमें केवल अशुद्ध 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 होंगे, और फिर हम सीधा उसमें से खोजेंगे कि हाँ इसमें कौन सी अशुद्धि है। हर तरीके से आपको प्रैक्टिस करवा दूंगा। लगातार जो जुड़े हुए हैं ईश्वर उनको सफल करे, जो बहुत लंबे समय से जुड़े हुए हैं और बहुत से सफल हो चुके हैं, सेकंड ग्रेड कर चुके हैं, कोई थर्ड ग्रेड लग चुका है, लेकिन अभी तक सफर बाकी है और हम जीतेंगे। अच्छा आइए, हाँ तो राम ने गुरुजी से प्रश्न किया, ध्यान रखें प्रश्न पूछा नहीं जाता है, प्रश्न किया जाता है। और आप वहां पे देखते हो तो आपके दिमाग में ये आता ही नहीं है कि किया, आपको लगता है हाँ प्रश्न पूछते हैं हम तो पूछते ही तो हैं, ये तो गलत हो गया। नहीं, प्रश्न हमेशा किया जाता है। अब तुम जाइए, अब तुम जाइए नहीं, अब तुम जाओ, या अब आप जाइए, या तो यहां तुम की जगह आप करो या फिर यहां जाइए की जगह जाओ, जाओ करो। उसने मुझे गाली, गाली कभी भी निकाली नहीं जाती है, गाली दी जाती है। भीतर प्रवेश करना निषेध है, निषेध नहीं होता है, मतलब सॉरी, भीतर प्रवेश करना, प्रवेश हमेशा भीतर ही तो होगा, बाहर प्रवेश करना थोड़ी होता है, बाहर निकलना होता है। तो या तो भीतर होगा या प्रवेश होगा, तो भीतर काट दो, प्रवेश करना नहीं, अच्छा करना जरूरत ही नहीं है, प्रवेश निषेध है। अक्सर हम ऑफिसेज में देखते हैं प्रवेश निषेध है, बिना आज्ञा प्रवेश निषेध है। तो ये भी बहुत अच्छा वाक्य है, ये भी बहुत अच्छे वाक्य हैं।
उसके बाद है मुहावरे संबंधी अशुद्धियां। कई बार हम मुहावरों का भी गलत प्रयोग करते हैं। पानी पीकर नाम पूछना निरर्थक है। पानी पीकर नाम कौन पूछता है? जात पूछी जाती है। पानी पीकर जात पूछना। आजकल भ्रष्टाचार के बाजार गर्म हैं। आजकल भ्रष्टाचार के बाजार नहीं, बाजार का मतलब ही समूहवाचक संज्ञा होती है, तो भ्रष्टाचार का बाजार होगा। देखिए हर व्याकरण का हर टॉपिक यहाँ पे काम आता है, हमें पता होना चाहिए भाई समूहवाचक है तो यहाँ के का आएगा, क्योंकि समूहवाचक हमेशा जो है वो एक वचन में आती है। कुसंगति से उसके, उसे के तन पर कालिख पुत गई, उसके तन पर, कुसंगति से उसके तन पर नहीं, कालिख हमेशा मुख पर पुगती है, है ना। तेरी बातें सुनते सुनते मेरे कान भर आए, भर गए नहीं, कान हमेशा पक गए होते हैं। मेरे तो सांस में दम आ गया, सांस में कौन सा दम आता है रे, नाक में दम आता है, मेरे तो नाक में दम आ गया, नाक में दम आ गया, इस तरह से। तो ये कुछ मुहावरे संबंधी भी गलतियां हमसे होती है, तो ये भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। उसके बाद है संयोजक। हमें कई बार संयोजक का सही नहीं पता होता, जो कनेक्टिव वर्ड्स बोलते हैं अंग्रेजी में, इफ, इफ वाले होते हैं वो सो that, either और नाइदर नॉर जैसे होते थे ना, वैसे ही है। जैसा मोहन ने लिखा जैसा तुम भी लिखो, तो यहाँ जैसा की जगह क्या आएगा, वैसा। ज्यों ही मैं पहुंचा वह उठ गया, ज्यों ही मैं पहुंचा त्यों ही ये आएगा, ज्यों ही मैं पहुंचा त्यों ही वह उठ गया। क्योंकि वह मोटा है अतः वह धीरे चलता है, इसलिए अतः थोड़ी होता है, इसलिए होता है। तो अब जिन्होंने वाक्य कर रखे हैं उनको पता हो, होगा और निश्चित रूप से वो सही भी करेंगे। यदि वह रुपया मांगता जब मैं अवश्य देता, तब यदि के साथ हमेशा तो आता है, यदि तो। जब राम ने लंका में प्रवेश किया तो बंदरों ने बहुत आनंद मनाया। आन तो, तो नहीं, जब तब होता है, जब के साथ क्या आता है, तो कनेक्टिव वर्ड जो संयोजक होते हैं, वो जो, जो जोड़े होते हैं संयोजक के, वो जोड़े भी आपको पता हो तो आपकी कभी गलती नहीं होगी। मैं फिर बोल रहा हूं, कल जो लाइव टेस्ट होगा वो थोड़ा कठिन होगा और हिंदी पॉइंट पर आज भक्तिकाल का टेस्ट जरूर देना, मैं कल उसका रिजल्ट भी बताऊंगा और बताऊंगा टॉप ग्यारह का। बाकी सबको उसका रिजल्ट पता चल रहा है। अब कई बोले सर हमें वो रिजल्ट नहीं मिल रहा, मैं बता देता हूं, आप सुन लीजिए। टेस्ट कंप्लीट करने के बाद उसी टेस्ट पर वापस जाएं, नीचे लिखा हुआ आएगा view, view report, view report लिखा है, वहां आपकी रैंक शो हो जाएगी। व्यू रिपोर्ट पे क्लिक करें और फिर एकदम नीचे स्क्रॉल करके नीचे नीचे जाएं, जैसे रील देखते हुए आप स्क्रॉल करते हो ना ऊपर की तरफ, नीचे नीचे जाएं, वहां सॉल्यूशन लिखा हुआ आएगा, व्यू सॉल्यूशन, उस पर क्लिक करोगे तो आपको हर उत्तर का सही उत्तर मिल जाएगा और आपने कौन सा टिक किया था वो उत्तर भी आपको मिल जाएगा। तो हर तरह से थोड़ा सा खुद प्रयास करें, सबको सही मिलेगा, ठीक है। तो ये कुछ प्रकार की अशुद्धियां थी और बहुत छोटा टॉपिक आज लिया ताकि हम एक बार वापस थोड़ा कंटिन्यूटी कर सकें। और किताब जो है उसको आपका ढेर सारा प्यार मिल रहा है, उसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। बहुत काफ़ी मतलब जो जने हैं उनको लेट हुई, उनके लिए क्षमा भी मांगता हूँ।
और जिनकी अब पेंडिंग में है उनकी सबके डिस्पैच हो चुकी है, यानी 30 तारीख तक। मैं फिर से बोल रहा हूँ, चाहे हिमाचल से मैडम है अगर क्लास देख रहे हो तो उनका, उन्होंने कॉल भी किया, सर मैंने हिमाचल से बुक की है, तो मैं बता दूं कि उनकी किताब भी जो है वो डिस्पैच हो चुकी है। 30 तक जो भी किताबें थी वो सब डिस्पैच हो चुकी है। 31 तारीख के बाद जिन्होंने भी बुक की है उनकी अभी एक की भी डिस्पैच नहीं हुई है, उनकी कल सोमवार को सबकी डिस्पैच होगी। मैं अब आपको पर डे रिपोर्ट देता रहूंगा ताकि दिक्कत नहीं आए। पिछली वाली जो एकदम से बल्क में किताबें आई ना, जो कि भाई 1500, 1700, 1800 किताबें एक साथ बुक हो गई, उनमें स्टूडेंट्स की जो है एड्रेस निकालने में बड़ी दिक्कत आई, बहुत ज़्यादा दिक्कत आई। और कहीं ना कहीं मेरे लाइव ना आने के कारण भी उनमें से एक कारण वो भी बहुत था कि मेंटली डिस्टर्ब हो गई एक तरह से कि ये अब के, मतलब कैसे मैनेज करें, इस तरह का कभी पहले अनुभव था नहीं, लेकिन हमने बहुत अच्छे से प्रयास कर लिया और स्टूडेंट्स ने बहुत सहयोग दिया। मैं आपको वास्तव में धन्यवाद देता हूँ, आप लोगों ने बहुत सहयोग दिया, आपकी किताब पहुंच गई, मुझे बहुत बहुत आपसे ज़्यादा मुझे खुशी है कि आपकी किताब पहुंच गई। बहुत लोगों ने अच्छा अच्छा वीडियो बना के भेजा और बहुत अच्छा लगा। और मैं जहाँ तक मानता हूँ कि गणेश जी से लेकर और सब देवता के आगे किताब जो है वो बच्चों ने रखी है, सबने अपने अपने इष्ट के आगे रखी है, उन सबको भी बहुत बहुत धन्यवाद। और जो भी कैंडिडेट्स रह गए हैं वो बराबर मैडम से संपर्क कर लें कि भाई हमारी किताब जो है पहुंच गई, पहुंच गई तो भी ज़रूर बता दें, है ना, ताकि हमें भी थोड़ा सा ध्यान। और किसी के मान लो 40-50 किलोमीटर का दूरी रहती है तो किताब को रिटर्न ना होने दे, वो वहीं पर रखवा ले किताब, है ना, चाहे कोई जानकारी में है वो बस बाई बस से मंगवा लें, क्यों रिटर्न होने का मतलब है फिर से आपके 10-15 दिन लेट होना। तो और अब तो खैर आपको ज़्यादा ही दूरी है, जैसे बांसवाड़ा के कुछ गाँवों में, डूंगरपुर के गाँवों में, या फिर जैसे खाजवाड़ा अपने बीकानेर में, मतलब जो बैकवर्ड इलाका है वहाँ अगर है तो, तो आप अपने यही प्रयास करें, बुक करवाएं ऑनलाइन हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन से, ठीक है, हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन से। और अगर आपके आसपास आप सिटी में हो, उदयपुर है, जो, जो भी बड़ी बड़ी सिटीज़ हैं, चाहे जो तहसीलें हैं बड़ी बड़ी, वहाँ अगर हो तो आप अपनी दुकानों पे जाके भी ये किताब परचेज कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कल से मैं स्टार्ट करवा दूंगा इस किताब को करवाना। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। और छोटी मोटी कमियों के साथ हम आगे बढ़ते रहेंगे, अपने में सुधार करते रहेंगे और नियमित रहने का प्रयास करेंगे। कल सुबह 7 बजे आपको एक छोटा सा, बड़ा सा, शानदार सा और एनर्जेटिक सरप्राइज मिलेगा और आपको ये लग जाएगा चलो सर कोई बात नहीं, आपने 15 दिन आपने हमारे जो है वो नियमितता तोड़ी, लेकिन चलो हम आपको माफ़ करते हैं क्योंकि आपने ये बहुत शानदार प्रस्तुति दी है और इससे हमें फ़ायदा मिलेगा। तो ऐसा ही सरप्राइज कल सुबह 7 बजे, वो भी अर्ली मॉर्निंग। बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर और शुभ रात्रि।